हमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एच में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहे हो ऐसे बहुत सारे लोग है और इंडिया में तो बरे पढ़े हैं गल्त टाईम पर खाली बैठने के आदत पढ़ गईे अब खाली बैठने के आदत पढ़ेगी तो आपको सरकल कैसे people appetite के लिए गाड़े अब लॉग क्या करेगा टाइम को पास करने के लिए गाड़े करेगा कैसे होता है पत्ते खेलेगा सट्टा लगाएका अल्टे सीथे काम करेगा रैट यह सब मिलता चुलता है पक्ता, सटा, सुटा इन टा से बचके रहो जी आप समझ आ रहा है? मैं क्या कह रहा हूँ? Does it make sense? कि अगर आप खाली हो गए चोईस आपके हाथ में है यह ऐसा करियर चूज कर लिया जहां पर कि आप गए कुछ क्लासे अटेंड करी और उसके बाद में खाली हो अब आप कह रहे हो कि यार सही है खाली टाइम है तो आप टाइम पास करो इस इस वान ओप्शन that you have got सेकेंड ओप्शन क्या है कि खाली टाइम है इसको यूटिलाईस करो लिट मी दू सम्थिंग तो तो मेक माइसल बेटर नौट जस्ट इंटर्म्स अफ एड्यूकेशन बट ओवरॉल मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवाईस में आपको यह दे सकता हूँ बेस्ट अपॉन माई अंडर्स्टैंडिंग एन एक्स्पिरिंस के कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा है अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत बड़ी इंवेस्मेंट नहीं है ना टाइम की ना पैसे की तो तो he was in one of the best universities in the world और उन्होंने साथ-साथ में क्या किया था पता है किसी को कैलीग्राफिक कैलीग्राफिक अफसो जो कहा है कनेक्शन he was not in an art college but he was learning कैलीग्राफिक लेकिन आगे जाकर के जब उन्होंने अपने dots को connect किया इसको बोलते हैं connecting the dots तो उनको पता लगा कि इसका बहुत बड़ा हाथ था उसमें ठीक है तो ये छोटी-छोटी चीज़े होती है लाइफ में जो आपकी personality को एक अलग level पे ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप ये भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में घुमना ही है तो उसको भी time pass करने के motive से मद घुमो कुछ सीखने के motive से घुमो आप समझ गया है ना मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहाँ पे भी अपना mindset ये रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हूँ time को utilize कर रहा हूँ why not? this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है because time pass इतना गंदा word है that means कि आप डल होगे there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो कुछ नो कुछ सीख रहे हो समझ रहे हो कि मतलब कभी खुद ने ज्यादा पी ली या किसी दोस्तों ने ज्यादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हर्कते करता है समझ रहे हो और उसकी वेसे क्या गड़बड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछ नो कुछ सीख लो कुछ नई दोस्त बनाए हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते हैं जो उनसे बात करें ना कि अपनी अपनी बोलते रहे है कि नहीं मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जी चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेकिन अगर आपका सीखने का मैंड सेट है और आप 24 घंटे इस तरीके से कुछ न कुछ सीख रहे हो ना तो यू नोटेश कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिरव आप एक कॉलेज से डिग्री लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आर बिकॉमिंग अ बेटर यूमन भी जो बहुत बड़ी चीज है एक तो है कि आप एक डिग्री लेकर के निकल तो आए लेकिन पस्नालिटी आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गए थे या माइनर चेंजे आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांस्फॉर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बाद मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि यार तु वैसा ही है बिल्कुल नहीं बदला तो समझे हो आप गला ट्रैक में जा रहे हो लोग इसको कॉम्प्लिमेंट समझ लेते है तो यह सिर्फ अभी के लिए नहीं है कि अभी आपकी एज है 18-19 साल तो यह अभी के लिए नहीं है पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए यह टिके कैसे रहोगे इस थौट के ओपर जिसके में आपको बात कर रहा हूँ कि कुछ नो कुछ सीथते रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फर्क मिल रहा हो तो क्या हो रहा है कभी सोचा है मैं कॉंस्टेंटली ग्रो करता चला जा रहा हूँ मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले छे महिने बाद मिलोगे तो यू उड़ फाइंड डिफरेंट पोसन कुछ लोगों को इसमें थोड़ा अंकमफटेबल भी लगेगा वो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे ना बदल गया भाई समझ कहना ताट मींस आइम ग्रोईंग मेरी अंड़स्टेंडिग भढ रही है I'm not stagnant मैं रुके ओवे पानी के जैसा नहीं हूँ जिसमें काई जम जाती है मैं बहते ओवे पानी के जैसा बह रहा हूँ, बड़ी तेजी से बह रहा हूँ 24 घंटे शीख रहा हूँ समझ रहा हूँ ठीक है? तो most important यहाँ पर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समप करूँ तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहिए वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नजर में कि करोगे तो वैसे भी लेकिन उसके सीख रहे हो तो वो गलत काम भी सही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है कि घरवालोंने कहा है कि ये career choose करो और पढ़ो तो हाँ बस घरवालोंने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ करके मेरे को नौकरी लग जाएगी ये हो जाएगा वो जाएगा तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला attitude होगा तो यू विल नेवर गेट स्टक नियो लाइफ आप कॉंस्टेंटली आगे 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 भढ़ते चले जाओगे ग्रो करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का काम कर रहे हो अगर कुछ नहीं है करने के लिए तो जहां करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है पर आगे घरवाले मेरे पास आजाए घर से निकल जाओ का मतलब कि घर में बैठे होए हो ठके होए टीवी देख रहे हो उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ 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 बैठ करके लोगों को अब्सर्व करो देखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं जो आप बनना चाहते हो जो आप बनने वाले हो जो वो बन चुके हैं उनको देखो बहुत कुछ सीखने का मिलेगा समझ पा रहे हो जैसे for example आप एक engineering college में हो तो आप क्या बनने वाले हो engineer बनने वाले हो engineer बनके क्या करोगे क्या करोगे किसी न किसी multinational company में जाओगे as a software engineer वहाँ पर काम करोगे वहाँ बार जाकर करके बैठ जाओ देखो उन लोगों को जो वहाँ पहुच चुके हैं जहाँ पहुचना चाहते हो जाकरके उन लोगों से बात करो बात तो करी लेंगे बात करने में क्या दिक्कत है lunch break होती है उसके time पर सब लोग बहार आते हैं करते हैं बैठते हैं तो उनसे बात कर सकते हो जादा नहीं आपने 2-4 लोगों से भी बात करी कितना कुछ सीखने को मिल सकता है उनको बताओ कि ऐसे से मैं यहाँ पर हूँ इस कॉलेज में हूँ और मैं आगे जाकर कि कुछ ऐसा करने का सोच रहा हूँ तो I just want to learn something from you can you share something out of your experience to me it would be really helpful for me सोचो तो उनसे बात करके आप जो सीखोगे क्या हो छोटी चीज हो की बहुत बड़ी चीज हो सकते है तो यहाँ पर क्या हो रहा है आप एक तो busy हो रहे हो दूसरा आप सीख रहे हो कुछ constructive सीख रहे हो तो हो सकता है उनसे बात करके आपको ideas मिलेंगे कि जो तुम कर रहे हो सिर्फ उससे कुछ नहीं होने आला साथ में ये भी कर दो तो now you have an edge मतला आपके college में जो हजारों बच्चे हैं और आप हो आप में और उनमें एक फरक आ गया क्योंकि अब आप कुछ ऐसा कर रहे हो जो वो नहीं कर रहे चैद वो समझ नहीं पा रहे है वो देख नहीं पा रहे है बट आप देख पा रहे हो आप समझ पा रहे हो तो इस तरह से आप अगर अपना ये mindset बना सको कि मुझे चाहे में कुछ भी कर रहा हूँ एक तो मेरे को हमेशा अपने आपको busy रखना है और कुछ नों को सीखते रहना है सीखते रहना है सीखते रहना है देन यूवल कीप ओन ग्रोइं और देन इस ग्रोइंग विल बिकम यूर हैबिट आदत पढ़ गई जिसे हरिक की अपनी एक आदत पढ़ जाती है वो आदत इसी एच से पढ़नी शुरू हो जाती है आदते अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे अभी एगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से comfortable life मिल जाए समझ गए है गए है पूरी life के लिए मिल भी गई तब भी मरे नहीं मिली तब भी मरे नहीं मिली तो रोते रहोगे और मिल गई तो comfort zone में चले जाओगे और comfort zone बड़ा boring होता है यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी लेकिन जब आने वाले 10 साल बाद आपने आपको देखोगे अगर इक comfort zone में पहुँच गए तब आपको realize होगा कि life कितनी boring है repeat होने लग जाती है life same routine चलने लग जाता है शुरू में कुछ दिन तक बड़ा अच्छा लगता है नई company में गए, नई job, नए लोग है हो फिर जैसी routine में जाते हो सब boring लगने लग जाता है make growing your habit if that is your habit अगर वो आपकी आदत बन गई है तो अब आप कुछ कमाल के बन सकते हो अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो इसको देख करके the whole world will be proud of you चलनो दुनिया को भी छोड़ो दुनिया whether they will be proud of you or not but you will be proud of yourself most important